Hello Commandos, welcome to BioMentors classes online. So today we are going to start a new chapter in our class 12 physics and the name of the chapter is Moving Charges and Magnetism. अब इस चैप्टर की यदि मैं बात करता हूँ मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, तो देखो क्या कह रहा है, क्या कह रहा है, ये कह रहा है चार्जेस हैं आपके पास में और ये चार्जेस क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। आपके पास में चार्जेस हैं और ये चार्जेस क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। और भैया ये जो चार्जेस जब मूव कर रहे हैं तो इसके कारण शायद मैग्नेटिज्म इफेक्ट आ रहा है। शायद क्यों बोला भैया, अभी तक हमने कुछ पढ़ा नहीं है इसलिए मैंने शायद बोला। क्या चैप्टर का नाम हमें कुछ कुछ ऐसा आइडिया दे रहा है that something like that we have some charges, दो charges are moving and quite possibly because of these moving charges we are getting magnetism. And what do you mean by magnetism? मतलब समथिंग मैग्नेटिक फील्ड से रिलेटेड कुछ होना चाहिए, मैग्नेटिक फोर्स से रिलेटेड कुछ चीजें होनी चाहिए, ऐसा फीलिंग मुझे यहां पर इसको देख के आता है। यस और नो? बिल्कुल। अब ऐसा जो फीलिंग मुझे इसको देख के यहां आया, ऐसा ही फीलिंग किसी और को भी आया, ऐसा ही फीलिंग यहां पर किसी और को भी आया, और उनका नाम है ओएस्टेड। उनका नाम क्या है? ओएस्टेड। भाई बड़ा हो जा थोड़ा सा, इसका पेन कहां गायब हो गया भाई? ओके ठीक है, एक सेकंड मैं आपको एनसीईआरटी की भी झलक दिखा दूं भाई, ताकि क्या है कि आपको भी लगे कि हाँ हमारी एनसीईआरटी संग में चल रही है। ऐसा ना हो कि आपको लगे कि एनसीईआरटी नहीं चल रही है। अब ये कौन सा क्या खुल रहा है, गॉट it कर देता हूं इस पे, शायद इस पे मान जाए ये, है कि नहीं? हाँ ये आ गया, ठीक है। एनसीईआरटी है ये आपकी, बिल्कुल भैया एनसीईआरटी है। कोई नई बुक तो नहीं बता दी आपको बेवकूफ बना के, नहीं बताई ना। देखो not to be publish, copyright NCERT, NCERT का कॉपीराइट है। चैप्टर फोर आपके में भी लिखा होगा, मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म लिखा होगा, ऐसा कोई तो भी क्यूआर कोड लगा होगा। क्यूआर कोड शायद फिजिकल बुक्स में नहीं आते होंगे शायद, जहां तक मुझे याद नहीं आ रहा है, मैंने ध्यान नहीं दिया। क्या होता है कई बार कुछ चीजें एकदम रोज देखी हुई होती है लेकिन कई बार उस पर नजर नहीं जाती है, ठीक है। तो जो चैप्टर का नाम है उसके बारे में सबसे पहले नजर पड़ी किसकी, किसकी नजर पड़ी भैया? यहां पे भी नहीं आ रहा है, क्या चक्कर है भाई? पेन, अच्छा इधर चले गए पेन हमारे। अब पेन कौन सा था, ये था कि ये था? शायद यही है, लग तो यही रहा है। ओ स्टेट, देखो हैंस हंस जो भी है, क्रिश्चियन क्रिस्टियन जो भी है, ओ स्टेट नाम पढ़ लो भाई।
बहुत डिफिकल्ट नाम है, है ना, बहुत डिफिकल्ट नाम है। ओके, अब ये वाली बात जो मैं आपको बता रहा हूं उसका लॉजिक क्या है? तो हमने एक चैप्टर पढ़ा है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। देखो एक यूनिट पढ़ी है इलेक्ट्रोस्टैटिक, चैप्टर नहीं कहूंगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक एक यूनिट पढ़ी है। ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट है वो क्या कहती है? इलेक्ट्रो मतलब ये वर्ड जो रिलेटेड है वो इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड है, और इलेक्ट्रॉन जो वर्ड है वो कहीं ना कहीं आपको कहता है कि ये एक चार्ज्ड पार्टिकल है। क्या ये बात सही है? क्या ये बात सही है? इलेक्ट्रॉन एक चार्ज पार्टिकल है, और ये जो स्टैटिक वर्ड है ये हमें बतलाता है एट रेस्ट। ये हमें क्या बतलाता है? At rest. Electron मतलब चार्ज पार्टिकल मतलब चार्जेस। एट the end मैं इसको यही तो कहूंगा, चार्ज पार्टिकल मतलब चार्जेस के बारे में बात हो रही है, और जो हमारे चार्जेस हैं वो कहां हैं? एट रेस्ट हैं। सो कहानी हमारे पास में ये बन रही है कि हमारे जो चार्जेस रेस्ट पर हैं ये क्या करते हैं? ये प्रोड्यूस करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। ये क्या प्रोड्यूस करते हैं? एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं। चार्जेस क्या करते हैं? एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं। अब ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है प्रोड्यूस हुआ है, ये कोई हाइपोथेटिकल कल्पना नहीं है, इसका रियल एग्जिस्टेंस है, ये बात हम जानते हैं। और इस बात को हमने कैसे देखा? इस बात को हमने देखा कि इस इलेक्ट्रिक फील्ड में जब किसी दूसरे चार्ज पार्टिकल को लाया जाता है, अनादर चार्ज पार्टिकल को जब इस फील्ड में लाया जाता है तो ये क्या करता है? एक फोर्स का अनुभव करता है, एक्सपीरियंसेस अ फोर्स। बात समझ में आई? तो मतलब कपोल कल्पना नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड का रियल एग्जिस्टेंस है। अब इसमें कहानी ये है कि भैया ये जो चार्ज पार्टिकल थे रेस्ट पर थे, तो उन्होंने इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस किया। क्या चार्ज पार्टिकल चले तब भी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होता है? हाँ भैया, चार्ज है मतलब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, चार्ज है मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। अब यदि इन चार्जेस को मैं चलाना चाहूं, इन चार्जेस को यदि मैं चलाना चाहूं तो मेरे पास कितने तरीके आपके हिसाब से लगते हैं? आपके पास क्या तरीके हो सकते हैं? एक तो चार्ज को मैं रखूं यहां पे, एक इलेक्ट्रॉन पकड़ के लाऊं, उसको यहां पे रखूं और उसको टुचकी मार दूं, चलेगा? चलेगा क्या? वो तो फिर हवा में उड़ेगा भी, है कि नहीं? पर आप उसे मानिए कि वो चल रहा है, थोड़ी देर के लिए मूव कर रहा है। उड़ना उड़ना हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है, हमें, हमारे लिए वो चीज चलने वाली है। मतलब आप चार्ज को चला सकते हैं। या फिर आप सोचिए कि आपने एक चार्ज को यहां पर रखा था, एक इलेक्ट्रॉन को पकड़ के लाया, यहां रखा था, यहां पर एक लेके आए प्रोटॉन। अब प्रोटॉन को कहीं फेविकॉल लगा के कर दिया फिक्स। सोचना जरा इस बात पे, सोचना जरा इस बात पे बेटा कि ये आपका ग्राउंड है, ठीक है, और यहाँ पर है आपका एक प्रोटॉन, और इस प्रोटॉन को क्या कर दिया, इस प्रोटॉन को क्या कर दिया, यहाँ पे फेविकॉल का जोड़ लगा दिया। फेविकॉल का जोड़, फेविकॉल का जोड़ लगने से प्रोटॉन क्या हो गया, फिक्स। फेविकॉल का जोड़ लगने से प्रोटॉन क्या हो गया, फिक्स। अब आप कहीं से एक इलेक्ट्रॉन को पकड़ के लाए और यहाँ छोड़ा, इलेक्ट्रॉन को कहीं से पकड़ के लाए और यहाँ पर छोड़ा, और जैसे ही आपने इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर छोड़ा तो क्या हो जाएगा भैया, जैसे इलेक्ट्रॉन को आप यहाँ पर छोड़ोगे तो क्या होगा बताओ, ये पॉजिटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज, और opposite charges attract each other, ये बात आप जानते हो, विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ये बात हम बचपन से पढ़ते आए हैं। तो विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो प्रोटॉन की तरफ आकर्षित हुआ। और ये क्यों हुआ, क्योंकि प्रोटॉन ने अपना एक यहाँ पर क्या प्रोड्यूस किया था, एक फील्ड प्रोड्यूस किया था जो कि प्रोटॉन से चारों तरफ में ऐसे निकला हुआ था, और इस फील्ड में ये इलेक्ट्रॉन आया तो इसने एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का एक्सपीरियंस किया, और जैसे ही अनुभव हुआ उसे किसी बल का कि कोई तो भी एक शक्ति है जो मुझे अपनी ओर आकर्षित कर रही है, तो इलेक्ट्रॉन महाशय आराम से इधर में चल दिए। अब चल दिए मतलब तो गोली की रफ्तार से चलेंगे, लेकिन आप तो ऐसे देखो कि हाँ भैया चल दिए, चल दिए। तो एक तरीका तो ये हो सकता है, एक तरीका तो ये हो सकता है। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि भैया देखो ये है आपका एक कंडक्टर, ये है आपका एक कंडक्टर, ये है आपका एक कंडक्टर, और कंडक्टर है मतलब इसके अंदर में बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे। कंडक्टर है मतलब इसके अंदर में बहुत सारे क्या होंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, बिल्कुल। और मान लो मैंने इसे ऐसे बैटरी से किया कनेक्ट, तो ये प्लस और ये माइनस। अब जैसे ही बैटरी से कनेक्ट करूँगा तो भैया इस वाले, ये जो कंडक्टर है इसकी ये वाली सरफेस क्या हो जाएगी, पॉजिटिवली चार्ज, ये वाली सरफेस पे पूरा आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। और ऐसा होने के कारण यहाँ पर क्या होगा बेटा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड एस्टेब्लिश हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड एस्टेब्लिश हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड एस्टेब्लिश हो जाएगा, जिसके कारण ये जो चार्ज पार्टिकल है इन पर फिर से एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा और इलेक्ट्रॉन ऐसे चलने लगेंगे। अब इलेक्ट्रॉन चलने लगे मतलब आपके चार्ज पार्टिकल चलने लग चुके हैं। देखो मैं बेस तैयार कर रहा हूँ आपका, समझना जरा बात को।
पॉइंट लिखे हुए मिलेंगे आपको। ये जो डायग्राम वायग्राम जो मैं बना रहा हूं वो सिर्फ समझना है, ध्यान देना है, आंखें खोल खोल के, बस जो कह रहा हूं वो समझिए, बेस को मजबूत बनाइए। देखो किसी भी बड़ी इमारत के बनने के लिए आधार का, उसकी बेस का, उसकी जो नींव है उसका मजबूत होना जरूरी है, ठीक है। तो क्या ये इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं? बिल्कुल। अब ये जो इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं ये इनसाइड अ कंडक्टर चल रहे हैं। ये जो इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं ये इलेक्ट्रॉन कहां चला? इनसाइड अ कंडक्टर चला। अब चूंकि ये इलेक्ट्रॉन इधर चला, मतलब इस कंडक्टर में since electron is moving towards left, towards left inside conductor, inside conductor, electron जो है वो कंडक्टर के अंदर में लेफ्ट डायरेक्शन में चला। तो भैया इसका मतलब ये है कि करंट will flow, हमने एक एंटिटी मानी है current, current will flow, current will flow towards right, yes और no, through the conductor, through the conductor, yes. अब चूंकि इलेक्ट्रॉन है, चार्ज पार्टिकल है, मतलब चार्ज पार्टिकल के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड की तो बात होनी ही होनी है कि भैया चार्ज पार्टिकल का होना मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड का एग्जिस्टेंस होना, ये तो हमें पता लग गया। अब एक कंडक्टर में से यदि करंट फ्लो हो रहा है, मतलब बेसिकली उसमें से चार्ज पार्टिकल ही फ्लो कर रहे हैं। और इसी चीज को इन्होंने नोटिस किया, ओएस्टेड करके साइंटिस्ट है, उन्होंने क्या नोटिस किया कि जब हम एक स्ट्रेट वायर में करंट फ्लो कराते हैं, हम एक स्ट्रेट वायर में, देखो एनसीईआरटी है भैया, आपको जरूरत है क्लास ट्वेल्व की एनसीईआरटी को पढ़ना है भैया। जो कुछ पॉइंट आपको प्रिंटेड बुकलेट में नहीं है, जो एनसीईआरटी में है वो मैं आपको बता रहा हूं यहां पे, ठीक है। और लेक्चर बड़ा होगा, लेक्चर नंबर वन है, बेसिक है लेकिन बड़ा होगा, बहुत ही बेसिक है लेकिन थोड़ा बड़ा इसलिए होगा क्योंकि मैं चाहता हूं कि कॉन्सेप्ट अच्छे से पकड़ में आ जाए एक बार। तो ओएस्टेड ने नोटिस, नोटिस क्या किया कि भैया जब आपकी स्ट्रेट वायर में से करंट फ्लो कराया जाता है तो उसके पास में रखी हुई एक मैग्नेटिक कंपास नीडल जो है उसमें एक डिफ्लेक्शन आता है। क्या आता है? डिफ्लेक्शन आता है। क्रिश्चियन ओएस्टेड ने नोटिस किया कि जब एक स्ट्रेट वायर में से, स्ट्रेट वायर में से जो कि करंट फ्लो कराया जाता है, मतलब कंडक्टर होनी चाहिए, तो एक स्ट्रेट वायर में से जब करंट फ्लो कराया गया तो उसके पास में रखी हुई मैग्नेटिक कंपास नीडल में, ध्यान रखना मैग्नेटिक कंपास नीडल के अंदर में क्या आ गया?
डिफ्लेक्शन आया। तो भैया अब डिफ्लेक्शन आया, उसने कुछ नया देखा, बंदा साइंटिस्ट है और ऊपर से फिजिसिस्ट है। उसके दिमाग में आया कि ऐसा क्यों हो रहा है। अब वो सोचेगा, अपनी बुद्धि लगाएगा, और उसने जब अपनी बुद्धि लगाई तो उसने सोचा यार इसको कुछ ना कुछ देखते हैं कि इसके अंदर आखिर इसके पीछे का रहस्य क्या है, क्या राज है इसका। उस राज को ढूँढने निकला कौन? हमारे ओर्स्टेड भाई साहब निकले। अब उसने जब इस चीज को ऑब्जर्व करना और सारे प्रैक्टिकल जब करने की स्टार्टिंग करी तो उसने पाया कि जो नीडल है, वो जो नीडल है उसका जो अलाइनमेंट है वो एक टेंजेंशियल डायरेक्शन में बनता है, और इसको यदि मैं थोड़ा थोड़ा सा मूव कराऊं तो एक इमेजिनरी सर्कल फॉर्म होता है। क्या फॉर्म होता है बेटा? एक इमेजिनरी सर्कल यहाँ पर फॉर्म होता है। किसके? कहां? स्ट्रेट वायर के आजू बाजू में, सराउंडिंग में एक इमेजिनरी सर्कल फॉर्म होता है। मतलब इस कंपास नीडल को इस स्ट्रेट वायर के एकदम पास में लेके आए तो भैया ये जो कंपास नीडल है वो एक सर्कुलर पाथ में टेंजेंशियल डायरेक्शन में क्या करती है, अपनी डायरेक्शन को या अपने आप को अलाइन करती है। फिर इन्होंने करंट की डायरेक्शन को चेंज करके देखा, फिर इन्होंने करंट की डायरेक्शन को चेंज करके देखा। अब क्या हुआ? अब उसकी डायरेक्शन बदल गई। किसकी? कंपास नीडल की। अब उसने अपने आप को रिवर्स डायरेक्शन में अलाइन कर लिया। उसने अपने आप को क्या कर लिया? रिवर्स डायरेक्शन में अलाइन कर लिया। तो देखो ये सारी चीजें यहाँ पर लिखी हुई हैं। और एक और चीज, यदि हम करंट को इंक्रीज करते हैं तो डिफ्लेक्शन बढ़ता है, या फिर हम नीडल को वायर के क्लोज लाते हैं तब भी डिफ्लेक्शन बढ़ता है। और ये सारी चीजें उन्होंने फिगर 4.1 बी जो भी है उसमें दे रखी हैं, जो मैं यहाँ पर अभी दिखा देता हूँ। देखो ये रहा, ये भैया देखो, ये जब देखो ये जो दिख रहा है ना डॉट, ये क्रॉस, ये करंट की डायरेक्शन है। ये क्या है? करंट की डायरेक्शन है। और ये कंपास नीडल का ओरिएंटेशन आया है, ठीक है। नाउ जब करंट की डायरेक्शन को रिवर्स किया गया है तो कंपास नीडल का जो ओरिएंटेशन है, जो इमेजिनरी सर्कल के फॉर्म में चल रहा है, वो यहाँ पर बदला है। फिर ये जो डायग्राम है ये है कि जब हम क्या करते हैं, आयरन की स्प्रिंकलिंग कर देते हैं तो उस और वायर के आजू बाजू में, तो हम देखते हैं कि वो भी एक सर्कुलर मैनर में अपने आप को क्या कर लेती हैं, अलाइन कर लेती हैं, ठीक है, अलाइन कर लेती हैं। देखो यहाँ पे कहीं लिखा होगा, iron filling sprinkle around the wire arrange themselves in concentric circle with the wire as the centre. और यहाँ पर ओर्स्टेड ने एक कंक्लूजन निकाला कि भैया मूविंग चार्जेस या करंट क्या करते हैं, अपने सराउंडिंग स्पेस में क्या करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं। तो यहाँ पर जो कुछ डेटा है।
यहाँ पर देखो जो कुछ डेटा है एनसीईआरटी से आपको रीड करना है, री, रीड एनसीईआरटी। देखो ये ऐसे एक डायग्राम बनेंगे, एक ऐसा एक डायग्राम बनेगा, ये सारा चैप्टर मूविंग चार्जेस में जो है वहाँ से लेना है, चैप्टर मूविंग चार्जेस से लेना है या रीड करना है, ठीक है, रीड करना है, ध्यान रहेगा क्या। और अब यदि मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करूँ तो आपको एक बात समझ में आ गई कि charges at rest, charges at rest only produces electric field, only produces electric field. और जो चार्जेस मोशन में है, charges in motion, charges in motion produces, produces both electric field, both electric field as well as, as well as magnetic field, as well as magnetic field. और इसके लिए बुकलेट में आपको एक डायग्राम दे, दे के, डायग्राम बनाया गया है जिसमें एक रेफरेंस फ्रेम लिया गया है, ये एस नॉट एक रेफरेंस फ्रेम है और यहाँ पर एक चार्ज है क्यू, यहाँ पर क्या रखा गया है, एक चार्ज क्यू है। अब ये रेस्ट पर है तो भैया यहाँ पर कहानी ये है कि electric field is not zero but the magnetic field is zero, ठीक है। अब हम ये कहते हैं कि यदि इस रेफरेंस फ्रेम में जो कि रेस्ट पर है, इसमें यदि कोई चार्ज है क्यू और ये मूव कर रहा है we velocity से, तो भैया ना तो इस रेफरेंस फ्रेम में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा, ना ही इस रेफरेंस फ्रेम में मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगा, क्योंकि ये सारा डेटा हमें मिला है एक्सपेरिमेंट से, ये सारी चीजें हमें मिली हैं एक्सपेरिमेंट से। क्या यहाँ तक कोई परेशानी है? अब क्यों करता है, कैसे होता है, उसके लिए एक्सपेरिमेंट करने के लिए साइंटिस्ट बैठे थे, उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। अब हमें बस इतना याद रखना है कि charges at rest only produces electric field, charges at motion produces electric field तो चलेगा ही चलेगा, साथ में वो मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस करते हैं। अच्छा एक बात बताओ मुझे, इलेक्ट्रिक फील्ड की यदि मैं बात करूँ electric field at a distance, at a distance R away from charge Q, away from charge Q कितना लिखा जाएगा? तो सर आप कहेंगे कि E बराबर one upon four pi epsilon naught Q upon R square. अच्छा, यदि मैं आपसे इसे वेक्टोरियली पूछूँ तो क्या लिखोगे? E vector बराबर one upon four pi epsilon naught Q upon R square और ये आर कैप लगा दोगे। सही बात है? यस और नो, कोई दिक्कत तो नहीं होगी? अच्छा, वेक्टोरियल लिखने का एक और तरीका होता है जो बच्चे कई बार है ना इसमें गलती कर जाते हैं। One upon four pi epsilon naught अपनी जगह है, ये आएगा Q upon R Q और इसे लिखा जाएगा आर वेक्टर। क्यों आर कैप को लिखा जाता? देखो यूनिट वेक्टर को कैसे लिखते हैं, यूनिट वेक्टर को कैसे लिखते हैं, A vector upon mod of A vector. तो ये इसका मैग्नीट्यूड नीचे आएगा तो आर स्क्वायर इंटू are तो आर क्यूब हो जाएगा, ठीक है। तो कई बार बच्चों को ये गलती हो जाती है, वो इसके साथ में आर स्क्वायर और इसके साथ में आर क्यूब लिख देते हैं। भाई बेसिक है, गलती मत करना। तो अब चूँकि मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड समझ में आता है कि यदि कोई चार्ज है वो रेस्ट पर है तो उसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इस प्रकार से लिखते हैं और ये हमें आता है, ये वाली बात हमें पहले से आती है। तो अब हम बात करने वाले हैं मैग्नेटिक फील्ड की। तो हम एक हेडिंग डालते हैं, छोटी सी हेडिंग है, magnetic field, magnetic field of moving charge. अब मैं आपको एक बात बता दूँ, जो मैं फॉर्मूला आपको बता रहा हूँ वो फॉर्मूला एनसीईआरटी में नहीं दिया गया है, फॉर्मूला एनसीईआरटी में नहीं दिया गया है, लेकिन मैं वो फॉर्मूला क्यों बतला रहा हूँ, क्यों बुकलेट के अंदर में वो डायग्राम के साथ में फॉर्मूला दिया गया है, रीजन क्लियर है कि भैया आप कॉन्सेप्ट को अच्छे से पकड़ पाओ। तो भैया हमने कहा कि, हमने कहा कि a charge Q, a charge Q moving with velocity v, velocity v vector। अब देखो मेरे पास में दो तरीके की, मैं डायरेक्टली वेक्टर फॉर्म में लिख दूँ और फिर उसे मैग्नीट्यूड में लेके आऊँ, जैसा मेरे मन में आए मैं वैसा कर सकता हूँ, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन हम लिख लेते हैं, चलो मान लेते हैं वेक्टर में, a charge Q moving with velocity v या स्पीड v जो भी लिखना है। देखो थोड़ा बहुत अंतर तो आएगा, एकदम रट के कैसे लाऊँगा मैं। In observer's inertial frame of reference, क्यों इनर्शियल भैया? ताकि न्यूटन सर के law, laws of motion valid हो जाएँ। Inertial frame of reference, A charge Q moving with velocity v vector in observer's inertial frame of reference produces an produces an electric field, electric field as well as magnetic field. लेकिन यदि मुझे इसको लिखना होगा तो मैं लिखूँगा कैसे, इसको मैं समझाता हूँ। मैंने क्या बोला, ऑब्जर्वर का जो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस है उस फ्रेम के अंदर में यदि कोई चार्ज क्यू वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो वो वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी प्रोड्यूस करेगा और मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस करेगा। उसका इलेक्ट्रिक फील्ड तो मेरे को समझ में आ चुका है क्योंकि यहाँ पर वेलोसिटी से कोई मतलब नहीं, वो चार्ज रेस्ट पे होगा तब भी इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, लेकिन जब वो चल रहा होगा तो वो एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। अब उस मैग्नेटिक फील्ड के लिए मैं मान के चलता हूँ कि भैया देखो यहाँ पर है आपका कोई चार्ज प्लस क्यू और ये वी वेलोसिटी से इधर जा रहा है। मैं मान के चलता हूँ यहाँ से थीटा एंगल पर, थीटा एंगल पर जाके आर दूरी पर यदि यहाँ पर एक पॉइंट है, आर दूरी पर जाकर यहाँ एक पॉइंट है, तो यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा वो कितना आएगा, ये मेरा सवाल है। तो भैया मैं इसे लिखता हूँ, एक्सपेरिमेंटली ये निकाला गया और ये आया म्यू नॉट अपॉन चार pi cube upon R cube V vector cross R vector. ध्यान से देखिए कितना आया है, म्यू नॉट अपॉन चार pi Q upon R cube V vector cross R vector, ये आया है मैग्नेटिक फील्ड। किसके द्वारा? एक चार्ज क्यू जो वी वेलोसिटी से चल रहा है डिस्टेंस आर पर, डिस्टेंस आर पर ये आपका मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर आया है। अब R is a position vector, ये आप इसे ऐसे ले सकते हैं। अब जाहिर सी बात है, मतलब यदि आपको डायरेक्शन निकालनी है तो आपको क्रॉस प्रोडक्ट का आना जरूरी है, ठीक है। काफी स्लो स्पीड हो गई क्या मेरी? ओके ठीक है। क्या ये वाला पॉइंट क्लियर है? क्या बोला मैंने? कोई चार्ज क्यू जो वी वेलोसिटी से चल रहा है आर डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा बी वेक्टर, और इसे लिखा जाएगा इस वाले फॉर्मूले से, बराबर। तो इससे एक हमें जो पॉइंट मिलते हैं, कुछ जो कंक्लूजन वाले पॉइंट मिलते हैं, वो पॉइंट पता है क्या है कि चूँकि यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट दिया गया है तो देखो V vector cross R vector, तो देखो ये ऐसे आएगा, बराबर। मतलब जो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, magnetic field will be what? Perpendicular to the plane, perpendicular to the plane in which, अब ये थियोरेटिकल पॉइंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप लोग कहते हो ना कि हम वेरी शॉर्ट नोट्स में क्या लिखें, तो ये लिखना है, ये लिखना है। Magnetic field will be perpendicular to the plane in which charge is moving. जिस प्लेन में चार्ज चलता है मैग्नेटिक फील्ड उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होता है, ठीक है, किसी पोजीशन पर जो उसी प्लेन में है, बराबर। क्यों? क्योंकि V vector cross R vector. अब इसका होने का कारण क्या है? तो भैया मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस प्रोडक्ट से मिलता है, तो ये इसका रीजन वाला पॉइंट हो गया। यदि ये पॉइंट एसर्शन में लिखा है तो ये ट्रू है, और इसका एक्सप्लेनेशन रीजन में ये होना चाहिए फॉर्मूला। अब चूँकि ये फॉर्मूला हमारे पास सिलेबस का पार्ट नहीं है, तो ये पॉइंट ये जो है वो एसर्शन में नहीं आ सकता, और आता भी है तो उसका रीजन वाला पोर्शन सही होने की संभावना बिल्कुल नहीं होगी। तो ये चीजें हैं जो छोटी-छोटी होती हैं जिन्हें हमें समझना है। एकदम बेसिक से मैं बता रहा हूँ। हाँ, मेरा बेसिक थोड़ा सा हायर लेवल का है, ये बात मैं जानता हूँ, लेकिन सोचो इस पॉइंट को समझाने के लिए जब तक मैं ये फॉर्मूला ना दूँ तो आप बंदूक लेके मेरे पीछे पड़ोगे, सर बताओ कैसे आया, सर बताओ कैसे आया, तो भैया ये फॉर्मूले से आया। अब ये मत बोलना सर ये फॉर्मूला कहाँ से आया, तो भैया ये डेरिवेशन हमारे सिलेबस का पार्ट है ही नहीं। जब ये फॉर्मूला ही सिलेबस में नहीं तो डेरिवेशन कहाँ से करेंगे। चलो सोचो, ये बात क्लियर हो गई। अब सोचो यदि मैं वेक्टर हटा दूँ यहाँ से और सिर्फ मैग्नीट्यूड पे बात करूँ, क्योंकि देखो ये तो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो ही गया। सो मुझे बताओ बी वेक्टर का यदि मैं मैग्नीट्यूड लिखूं, यदि मैं इसे बी मान लूँ तो ये क्या आएगा? देखो म्यू नॉट अपॉन चार पाई को मत छेड़ो। क्यों मत छेड़ो? ये कुछ ऐसा है जैसे यहाँ पर आपका one upon four pi epsilon naught है, तो यहाँ पर ये चीज क्या है, इसे कहा जाता है, म्यू नॉट को कहा जाता है permeability of free space. Epsilon naught को आप क्या कहते थे, यहाँ लिख देता हूँ, वेयर म्यू नॉट बराबर permeability, permeability of free space, of free space, free space की परमिएबिलिटी है। जैसे परमिटिविटी होती है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, वैसे सेम टू सेम परमिएबिलिटी होती है मैग्नेटिक फील्ड में। तो भैया ये यहाँ तक तो आ ही गया। अब देखो आप इसे लिखोगे Q V vector cross R vector, तो we are sine theta, तो एक आर से एक आर कटेगा तो ये आएगा Q into V into sine theta upon R square, क्योंकि एक आर कट चुका होगा। यदि कोई बुकलेट में दिक्कत हो, आर क्यू लिख गया हो तो उसे करेक्ट कर लेना, बता देना, हम सही कर लेंगे, है ना। यहाँ तक क्लियर। अब सोचो मैग्नेटिक फील्ड कब कब जीरो हो सकता है, तो भैया बी बराबर जीरो होगा कब, यदि बताओ क्या।
पहला पॉइंट, Q बराबर जीरो मतलब neutral particles, neutral particles do not produce, do not produce magnetic field. जो न्यूट्रल पार्टिकल्स होते हैं वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं करते हैं। दूसरा पॉइंट, V बराबर जीरो हो मतलब charges at rest, charges at rest do not produce magnetic field, do not produce magnetic field. जो रेस्ट पर हैं वो आपके मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं करेंगे। तीसरा पॉइंट, थीटा बराबर zero, it implies sine theta बराबर zero, it implies angle between, angle between velocity of charge, velocity of charge and position vector, and position vector is zero. तो भैया इट इंप्लाइज क्या होगा, क्या होगा? Magnetic field, magnetic field will be zero, will be zero along the line, along the line या पाथ, जो भी आपको लिखना है वो लिख लीजिए, along the path on which, on which charge is moving या चार्ज पार्टिकल इज मूविंग। ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है भैया। मतलब यदि कहानी क्लियर है, यदि आपका कोई प्लस क्यू चार्ज है और ये ऐसे we velocity से इधर चल रहा है, तो भैया इस पूरी लाइन पर आपका मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, जीरो होगा। इस पूरी लाइन पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, जीरो होगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने यहां पर बतलाया है। चाहे इधर ले लो चाहे इधर ले लो, कहीं पर भी ले लो, वो सब कुछ क्या होगा, जीरो ही होगा। यस और नो? हम्म, ओके। अब देखो यदि मैं यहां पर एक सर्कुलर मैनर में ये बना दूं, जैसे मान लो ये प्लस क्यू चार्ज है, इसको कैसे बतलाऊं मैं आपको यार, ये मान लेते हैं ये इस पाथ पे ऐसे जा रहा है we velocity से, तो इस पाथ पे यदि मैं एक सर्कल ऐसे बनाऊं, देखो ये एक सर्कल बनाऊं, क्या सर्कल बनाया, क्या सर्कल बनाया।
तो भैया इस सर्कल के सरकमफेरेंस पर मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या होगा? कांस्टेंट। तो magnitude of magnitude of magnetic field will be constant, will be constant कहाँ पर? On circumference, on circumference of a circle drawn considering the considering the considering the path of circle, sorry, path of charge as its axis. यदि इस चार्ज के पाथ को मैं यदि इसकी एक्सिस मान लूँ सर्कल की, इस सर्कल के सरकमफेरेंस पर मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या होगा? कांस्टेंट होगा। पॉइंट नंबर फोर आप इसे मान सकते हैं। क्या इतनी चीज़ें समझ में आई? ये अलग से पॉइंट है, देखो मैंने यहाँ पर ज़ीरो नहीं लिखा है, यहाँ पर देखो ज़ीरो वाले सब बी बराबर zero if one two three point, ठीक है, तो ये मैंने समझाया। चौथा पॉइंट मत ही लिखो, इसको अलग ही डाल लो भाई, इसको एकदम अलग ही डाल लो। तो क्या है ना, कई लोग जान खा जाएँगे, सर आप ज़ीरो की हेडिंग डल रही थी फिर चौथा पॉइंट का, ठीक है ना यार, अब इतनी बेसिक चीजें चलती हैं, पॉइंट वॉइंट में इतना थोड़ी लड़ना होता है कि आप लड़ना ही चाहते हो, लड़ लो भाई, फिर क्या करें। अब थोड़ी देर के लिए मानो कि हमारे पास में यहाँ पर एक है प्रोटॉन और ये इधर जा रहा है we velocity से, और यहाँ से आर दूरी पर मैग्नेटिक फ़ील्ड बताओ। सिमिलर वे में यहाँ पर है एक इलेक्ट्रॉन जो we velocity से, वेक्टर ही मान लो या जो भी मानना है, क्या फर्क, देखो वेक्टर वगैरह मान लो तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। ये इलेक्ट्रॉन है और यहाँ से आर दूरी पर ये इलेक्ट्रॉन है, यहाँ से आर दूरी पर मैग्नेटिक फ़ील्ड बताओ कितना आएगा, बताओ कितना आएगा, आपको बताना है। तो आप कहोगे सर जी म्यू नॉट अपॉन चार पाई ईवी। अब देखो साइन थीटा, ई कहाँ से आया सर? प्रोटॉन का चार्ज ई होता है, पता है ना, क्या कर रहे हो? प्रोटॉन का चार्ज ही होता है we theta. तो भैया ये है 90, थीटा बराबर 90 साइन 90 के 1, तो ये आएगा अपॉन आर स्क्वायर। ओके, लेकिन एक जरूरत है क्या? डायरेक्शन की। किसकी जरूरत है? डायरेक्शन की। तो मुझे बताओ V vector cross R vector क्यों करना है? V vector cross R vector तो मैंने यहाँ पर बतलाया है। देखो जो बच्चे को ये फॉर्मूला याद नहीं करना है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन V vector cross R vector से डायरेक्शन आती है। भैया देखो एग्जामिनर का कोई भरोसा थोड़ी है, वो तो पूछ सकता है कुछ तो भी बेसिक टाइप में कि वो बोलेगा। देखो ये चीज मैं आपको बेसिक में पढ़ा रहा हूं, लेकिन अगली बार आपको ये चीजें समझ में आएँगी और आगे जाके, क्योंकि magnetic field to current wire होता है। देखो वायर में जो करंट होता है उसमें उसके हिसाब से भी ये डायरेक्शन निकलती है, ठीक है। तो वो आपको बाद में आएगा समझ में, लेकिन अभी के लिए देखो V vector cross R vector, तो V vector cross R vector मतलब ये आएगा इस डायरेक्शन में, यस और नो। तो यहाँ पर भी मुझे डायरेक्शन लिखनी पड़ेगी और ये लिखना पड़ेगा बी वेक्टर। अच्छा यहाँ का बताओ बी वेक्टर इलेक्ट्रॉन वाले का क्या आएगा? तो देखो म्यू नॉट अपॉन चार पाई तो यहाँ पर भी आएगा, ये भी आएगा ईवी अपॉन आर स्क्वायर. सवाल है सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन का, तो भैया डायरेक्शन आएगी ये वाली, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखो थीटा तो यहाँ पर भी 90 है, सब कुछ है, लेकिन आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक में भी याद होगा जब कभी भी किसी वेक्टर क्वांटिटी की बात करते हैं तो हमेशा चार्जेस को उनके साइन के साथ में रखा जाता है। इलेक्ट्रिक फील्ड से रिकॉल कर लो, प्रोटॉन का इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन अपोजिट आती है कि नहीं आती है? याद करो। अरे यार भैया देखो ये प्लस क्यू चार्ज है, तो यहाँ से यहाँ पर यदि मैं देखूँ आर आर दूरी पर और एक माइनस क्यू ले लूँ और यहाँ से आर दूरी पर यदि मैं बात करूँ तो भैया देखो यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आएगा अवे फ्रॉम the charge और यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आएगा टुवर्ड्स the charge, मालूम है ना, अपोजिट आएगा। तो अब चूँकि प्रोटॉन का यहाँ ऐसे आया है तो इलेक्ट्रॉन का यहाँ ऐसे आएगा। ये आपकी रिकॉलिंग करवाई है मैंने इलेक्ट्रो आ, क्या बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की। तो देखो भैया मैं आपको बता दूँ प्री रिक्विसाइट में कि आपको स्केलर्स एंड वेक्टर्स आना चाहिए, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि वही कॉन्सेप्ट बार बार रिपीट होने वाले हैं। हम्म।
तो आप चाहिए तो नोट बना के लिख दो भैया, नोट बी वेक्टर बराबर म्यू नॉट अपॉन चार pi Q upon R Q V vector cross R vector. यहां पर charges are taken, charges are taken along with sign, sign के साथ में उन्हें लेना है। फिर दूसरा point, formula applicable, formula applicable only when, only when V is less than C. C क्या है ये? What C stands for? What? C for cat. C है स्पीड ऑफ लाइट। C क्या है? Speed of light. और एक और पॉइंट, वो क्या है? Direction obtained for negative charge will be opposite to the, opposite to the direction, opposite to the direction obtained for positive charge. जो आपने पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन निकाली थी उसके अपोजिट डायरेक्शन में आएगी नेगेटिव चार्ज की डायरेक्शन। क्लियर है? डायरेक्शन ऑफ फील्ड है ना, डायरेक्शन ऑफ फील्ड लिख दो भले, direction of magnetic field, direction of magnetic field obtained for negative charge will be opposite to the direction obtained for positive charge. क्या ये पॉइंट इंपॉर्टेंट कवर हो जाएंगे? इसमें सिंपल सी बात है, थियोरेटिकल कुछ चीजें पूछी जा सकती। अब देखो, यदि यहां पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ है, यहां पर क्या प्रोड्यूस हुआ है? एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ है, तो मैंने हेडिंग कहीं यहीं डाल दी होगी मैग्नेटिक फोर्स वाली, ठीक है। सत्तर स्लाइड चलनी है हमको, तो मत जाना, लेक्चर नंबर वन है ये, और यही सत्तर स्लाइड तक खींचना है। सत्ताईस हो गई, छब्बीस कवर हो गई, देखो ऐसे बीच बीच में खाली आएंगी, डरो मत। <laughs> तो ऐसे तभी सत्तर हो पाएंगे, क्योंकि देखो वो अंदाजे से लेना पड़ता है। मान लो मैं कुछ चीजें बढ़ाते बढ़ाते कुछ और थोड़ा सा आगे चला जाता, तो भैया आगे चला जाता तो हो सकता है ज्यादा पेज लग जाते। कभी कभी आपने देखा भी होगा कि आ, फिर घुसड़ मुसड़ करनी पड़ जाती है, मेरे को एडजस्टमेंट करना पड़ जाता है। कभी कभी इतनी खाली छूट जाती है बीच में, क्योंकि देखो पढ़ाते समय आप ये चीज को प्रेडिक्ट ही नहीं कर सकते कितना लगना है। इसलिए मैं बार बार बोलता हूं कि I like normal board rather than PPT, yes और नो, ठीक है। चलो, अब कहानी है magnetic force on charge particle. ये कहानी बिल्कुल वैसी है कि जैसे आपने, आप किसी चार्ज पार्टिकल को यदि इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में रखते हो तो क्या उस पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है? हाँ लगता है। तो जैसे चार्ज पार्टिकल को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में रखने पर आ, उस पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है, वैसे ही भैया यदि आप चार्ज पार्टिकल कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फ़ील्ड में चलता है तो उस पर मैग्नेटिक फोर्स लगता है। रखने पर नहीं लगता है, चलने पर लगता है और इसे एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ से ऑब्टेन किया गया है और यह पाया गया है, क्या पाया गया है कि when a charge part, when a charge Q moves with velocity v, moves with velocity v in a magnetic field B, magnetic field B, तो ये क्या करता है? Experiences a force, experiences a force, experiences a force, जिसे मैं नाम दे देता हूँ एफ़ एम वेक्टर, और एफ़ एम वेक्टर को लिखा जाएगा Q V vector cross B vector. देखो दूसरी बार क्रॉस प्रोडक्ट आया। यदि आपको आता है तो अच्छी बात है, नहीं तो बेटा एक बार क्रॉस प्रोडक्ट को रिकॉल ज़रूर करके आए। हालाँकि मैं भी बताऊँगा, ऐसा थोड़ी कि मैं छोड़ ही दूँगा, बट एफ़ एम वेक्टर बराबर आ रहा है Q V vector cross B vector. कहां से आया? तो भैया ये आ रहा है एक्सपेरिमेंटल स्टडीज से, ठीक है। यस और नो? बिल्कुल भैया, ठीक है। अच्छा, इसका यदि मैं मैग्नीट्यूड लिखना चाहूँगा तो क्या लिखूँगा? ये क्यू है, ये पता है ना, नौ नहीं है, गिलहरी जैसी बन तो गई है। Q V vector cross B vector कितना लिखूं? तो भैया एफ एम मतलब इसका मैग्नीट्यूड लेंगे तो ये आएगा Q V B sine theta, Q V B sine theta, Q V B मतलब यहाँ पर भी आपको क्रॉस प्रोडक्ट की आवश्यकता पड़ने वाली है, और यहाँ पर थीटा बन रहा है तो जो वेलोसिटी और मैग्नेटिक फ़ील्ड के बीच का एंगल है, और ये फ़र्स्ट वेक्टर और ये सेकंड वेक्टर है, ये फ़र्स्ट ये सेकंड, फ़र्स्ट और सेकंड, फ़र्स्ट वेक्टर जो पहले लिखा जाता है, सेकंड वेक्टर जो बाद में लिखा जाता है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, क्रॉस प्रोडक्ट को रिकॉल कर लेते हैं कि भैया यदि आपके पास में दिया गया है सी वेक्टर बराबर A vector cross B vector, तो भैया सी वेक्टर को डिफाइन किया जाता है A B sine theta n cap से, थीटा क्या है? Angle between, angle between A vector and B vector. A क्या है? ए है आपका मैग्नीट्यूड है ऑफ ए वेक्टर का। बी क्या है? मैग्नीट्यूड है बी वेक्टर का। यस और नो। अब एक चीज रह गई है और वो है बेटा एन कैप। एन कैप क्या है जरा बता सकते हो? देखो मैं सिर्फ क्रॉस प्रोडक्ट को रिकॉल करवा रहा हूं, पूरा वेक्टर रिकॉल नहीं करा सकता। एन कैप है एक यूनिट वेक्टर, मतलब इकाई सदिश, perpendicular to both A vector and B vector, या फिर हम कहते हैं बेटा यूनिट वेक्टर, या फिर हम कहते हैं unit vector perpendicular to the plane, perpendicular to the plane in which A vector and B vector are lying. मतलब जिस प्लेस में, जिस प्लेन में ए वेक्टर और बी वेक्टर उपस्थित है, उस प्लेन में, उस प्लेन के परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर है। तो ये तो इतना हो गया। अब हमें चाहिए होती है इसमें मेन बात क्या है कि ये जो सी वेक्टर आ रहा है इसकी डायरेक्शन। तो भैया डायरेक्शन ऑफ सी वेक्टर कैसे निकालना है, कैसे निकालना है भैया? पहला step, put your right hand, put your right hand on first vector, on first vector in stretched manner. Stretched manner का मतलब समझ में आता है? अब देखो कितने लोगों को क्रॉस प्रोडक्ट आता है, उनके लिए देखो ये चीजें आसान हो गई। अब देखो बेसिकली मेरा लेक्चर का मैक्सिमम ड्यूरेशन, बहुत सारा ड्यूरेशन तो इन बेसिक चीजों को बताने में ही जा रहा है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का ड्यूरेशन मेरा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आपको समझाने में मैंने पांच दस मिनट लगाए, वेक्टर समझाने में पांच दस मिनट लगाए, तो बीस एक मिनट तो मेरे इसी में जा रहे हैं। तो इसके कारण लेक्चर की ड्यूरेशन बढ़ रही है, जिसमें मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूं। Put your right hand on first vector in stretch manner. फिर क्या है, कर्ल your fingers, अपनी ही मोड़नी है, पड़ोसी की मत मोड़ देना। Towards second vector, towards second vector. कैसे? ऐसे मोड़नी है, like making laddu, like making laddu. Laddu कैसे बनाते हैं? ऐसे। पर सर आ, लड्डू बनाते समय तो हम तो अंगूठे से उसको ये भी करते हैं, भाई वो तुम करते होगे, अब हमारा तो तरीका यही है, तुम्हें मानना है तो मानो, नहीं तो मत मानो भाई, मैं क्या बोलूं। और ये जो स्ट्रेच्ड थंब है, ये जो बाहर निकला हुआ अंगूठा है, वही डायरेक्शन देता है। Stretched thumb gives direction of क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है, डायरेक्शन ऑफ क्रॉस प्रोडक्ट, खत्म। तीन स्टेप को फॉलो करना है, कैसे फॉलो करना है उसके लिए पहले डायरेक्शन सेंस समझ लीजिए। ये आपका डायरेक्शन सेंस, ये जो है ये है आपकी ईस्ट। अच्छा मैंने उधर, अरे यार बना के दे दिया रेडीमेड, ठीक है, टाइम बच गया मेरा, अच्छा हुआ। देखो इसे ईस्ट, इसे वेस्ट, नॉर्थ साउथ, नॉर्थ और ईस्ट के बीच में नॉर्थ ईस्ट, साउथ, नॉर्थ और वेस्ट के बीच में नॉर्थ वेस्ट, साउथ और वेस्ट के बीच में साउथ वेस्ट, साउथ और ईस्ट के बीच में साउथ ईस्ट, और ये एग्जैक्टली सारे एंगल 45 डिग्री के होते हैं। लेकिन यदि आपको लिखा गया है 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ वेस्ट, मान लो आपको लिखा गया है 30 डिग्री, आगे है क्या जगह, 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ वेस्ट, ऐसे यदि लिखा है नॉर्थ ऑफ वेस्ट, तो भैया देखो इसको बनाने का तरीका क्या है। देखो ये हमारे पास में बेस हो गया 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ वेस्ट, तो नॉर्थ ऑफ वेस्ट, वेस्ट से, वेस्ट से ये वाला एंगल 30 डिग्री होगा, ठीक है, क्लियर। बाकी नॉर्मली नॉर्थ वेस्ट लिखा है तो ये 45 ही होगा, ठीक है। 30 degree north of west, west से 30 चलना है, ठीक है, वेस्ट से 30 चलना है, वेस्ट से 30 चलना है। चलो बताओ इसकी डायरेक्शन फटाफट। सी वेक्टर बराबर A vector cross B vector, तो देखो ए वेक्टर बी वेक्टर किधर है, इधर है, तो ऐसे हमने मोड़ा उंगलियों को, तो अंगूठा किधर आया, ऐसे आया बाहर। तो भैया सी वेक्टर की जो डायरेक्शन होगी ऐसे होगी। अब आप इसे अपनी नोटबुक में देखिए, नोटबुक में आप ऐसे देख रहे होंगे A vector cross B vector तो ऐसे बाहर आएगा। तो देखो ऐसे जो नोटबुक में से बाहर निकला, मतलब बोर्ड से भी आपकी तरफ ऐसे ही बाहर आ रहा है। भाई नोटबुक में आप ऐसे देख रहे होंगे ना, मुंडी नीचे करके, अरे बोलो ऐसे देखोगे, हाँ आपको इधर ए वेक्टर दिख रहा, सॉरी इधर ए वेक्टर दिख रहा होगा, इधर की तरफ थोड़ा सा टेढ़े में बी वेक्टर दिख रहा होगा। तो मैंने देखा A vector cross B vector, अंगूठा आया ऊपर। अब आपका जो ऊपर आया है वो नोटबुक में से ऊपर निकल रहा है, तो ये मेरा बोर्ड से ऐसे ऊपर निकल रहा है, जो बोर्ड से ऊपर निकला है वो मोबाइल की स्क्रीन से भी ऊपर निकल रहा है, तो डायरेक्शन हमेशा सेम ही आएँगी, ठीक है। एक और सवाल है, R vector P vector cross Q vector दिया है। अब देखो मैं इसको देखूँ, पी वेक्टर पहले वेक्टर की डायरेक्शन में, उंगलियों को मोड़ा दूसरे वेक्टर की डायरेक्शन में, अंगूठा आया अंदर, अंदर आया मतलब आर वेक्टर की जो डायरेक्शन है वो है ऐसे क्रॉस, ऐसे क्रॉस। ये क्रॉस का मतलब होता है इनवर्ड।
अंदर की तरफ। तो अब आप अपनी नोटबुक में देख रहे होंगे पी वेक्टर इधर क्यू वेक्टर ऐसे मोड़ा तो नीचे जा रहा है, आपकी नोटबुक में जो अंदर जा रहा है वो बोर्ड में भी अंदर जा रहा है, तो डायरेक्शन कभी भी बदलने वाली है या नहीं? नहीं, डायरेक्शन कभी भी बदलने वाली नहीं है। देखो अब यहाँ पर एक सवाल दिया, a proton is moving towards east, what will be the direction of force acting on the proton if magnetic field exist in that region vertically downward. अब समझना जरा यहाँ पर क्या होने वाला है। यदि मैं इसको थोड़ा सा ध्यान से देखूँ तो देखो ये और ये, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये बोर्ड पे नॉर्थ है, ये साउथ है। अब बोर्ड पे अपवर्ड और डाउनवर्ड कैसे बनते हैं, वर्टिकली अपवर्ड और वर्टिकली डाउनवर्ड कैसे बनते हैं बोर्ड पे? तो भैया देखो ये आएगा वर्टिकली अपवर्ड बोर्ड के हिसाब से, और ये आएगा वर्टिकली डाउनवर्ड बोर्ड के हिसाब से, जिसे आप अपनी नोटबुक में भी देख रहे होंगे। अब क्या हो रहा है, बोर्ड के हिसाब से देखो बेटा, अब प्रोटॉन तो भैया प्लस क्यू चार्ज पार्टिकल है, तो ये इधर मूव कर रहा है प्लस क्यू वाला वी वेक्टर। अब यहाँ पर देखो, if a magnetic field exist in that region vertically downward, मतलब यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड है ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है। तो अब आपसे क्या पूछा गया है, what will be the direction of force acting on it. तो भैया हम जानते हैं, we know, what do we know, F M vector बराबर Q V vector cross B vector. अब आप इसे दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो मैं ऐसे करूँ, देखो ये रहा वी वेक्टर, ये आया cross V vector cross B vector, ऐसे आया, मतलब ये कौन सी डायरेक्शन है, साउथ, तो मेरा आंसर आएगा इसका साउथ, ठीक है। अब आप इसे किससे कर लो, I cap J cap K cap से करके देखो। तो भैया देखो एफ एम वेक्टर बराबर क्यू है, पॉजिटिव है प्रोटॉन, वी वेक्टर किधर है, किधर है, ईस्ट, मतलब I cap cross B vector किधर है, किधर है, किधर है, वर्टिकली डाउनवर्ड, वर्टिकली डाउनवर्ड मतलब ये आएगा, कितना आएगा बेटा, माइनस का के कैप। बोलो सही है क्या, सही है क्या, कुछ गलती हो रही है क्या? साउथ नहीं आ रहा है, नॉर्थ आ रहा है बेटा।
मैंने क्या कर दिया? V vector cross B vector, north आ रहा है। मैंने कैसे हाथ घुमा दिया अभी यार? सॉरी, देखो ये वी वेक्टर, क्योंकि देखो मैग्नेटिक फ़ील्ड का फॉर्मूला क्या है? Q V vector cross B vector. तो वी वेक्टर तो इधर है, मैग्नेटिक फ़ील्ड इधर है अंदर, तो V vector cross B vector, तो अंगूठा किधर आया? ऊपर आया, तो आंसर नॉर्थ आएगा। अब यहाँ से देखो I cap cross minus K cap, तो माइनस को तो बाहर छोड़ो, ये प्लस है इसको छोड़ो, I cap cross K cap minus J cap minus minus plus J cap, so answer आ गया जे कैप, और जे कैप का मतलब क्या आएगा? नॉर्थ। ये आपको पता है कि नहीं पता है भाई? ये आपको पता है या नहीं पता है कि हम इसे मानते हैं आई कैप, इसे मानते हैं माइनस आई कैप, इसे मानते हैं जे कैप, इसे माइनस जे कैप, इसे मानते हैं के कैप और इसे मानते हैं माइनस के कैप। ये सब पता है ना? ये पता होना ज़रूरी है भाई, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है यदि पता लेके गलत निकले तो क्या पता क्या होगा, किसको पता कि क्या पता होगा। समझ में आया है क्या? देखो भाई, जिसको डायरेक्शन में प्रॉब्लम होती है, नहीं निकाल पाते, सर हमको लड्डू बनाना नहीं आता है, सर हम नहीं जा सकते हलवाई के पास लड्डू सीखने। आई कैप जे कैप ले लो, इससे आपका आंसर कभी गलत नहीं होगा। क्योंकि देखो इस चैप्टर में मैं बार बार ऐसे हाथ को घुमाऊँगा, लड्डू बनाऊँगा, फिर आप गलती ना करना। सो मेरी सजेशन है भैया, आप इससे कर लो। लो एक और सवाल है, प्रोटॉन के बाद इलेक्ट्रॉन का सवाल होगा, सेम सवाल होगा ये, पढ़ के देख लो। इलेक्ट्रॉन मूविंग टुवर्ड्स ईस्ट, ठीक है, मैंने ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया, मैंने लिखा ईस्ट नॉर्थ वेस्ट साउथ, फिर मैंने यहाँ पर लिख दिया अपवर्ड, यहाँ लिख दिया मैंने डाउनवर्ड, ठीक है, इतना कष्ट तो करना ही पड़ेगा। फिर मैंने लिख दिया ये है आई कैप, ये है आपका J cap minus I cap, ये वाला है माइनस जे कैप, ये वाला है के कैप, ये वाला है माइनस के कैप, ठीक है। अब क्या बोल रहा है वो सवाल पढ़ लो। मूविंग टुवर्ड्स ईस्ट मतलब ये है आपका इलेक्ट्रॉन, मतलब माइनस ई माइनस है और ये इधर जा रहा है, ये आ गया velocity vector. What will be the direction of force acting on the proton if the magnetic field acting in region vertically downward? तो भैया यहाँ पर जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है वर्टिकली डाउनवर्ड ऐसा है। एक तो है कि आप हाथ घुमा के करो, V vector cross B vector, ऐसे होगा क्या नहीं, V vector cross B vector, अंगूठा आया ऊपर लेकिन चार्ज नेगेटिव है, तो जो नेगेटिव आया है उसको क्या करते हैं बेटा हम लोग, डायरेक्शन को पलट देते हैं। याद आ रहा है कहीं?
कहाँ लिखा मैंने, कहीं तो लिख के दिया है आपको। देखो direction of magnetic field obtained for negative charge will opposite to direction obtained for positive charge. तो भैया ये हर जगह वेक्टर में लगता है, सेम ऐसे ही यहाँ पर भी लगेगा। इसलिए मैंने आपको क्या बोला कि भैया आप तो एक सिंपल सा काम ये कर लो, पता क्या, we know वाला कॉन्सेप्ट लगाओ, एफ एम वेक्टर बराबर Q V vector cross B vector, ठीक है, मैंने लगा दिया। अब आप देखिए बेटा यहाँ पर एफ एम वेक्टर बराबर क्यू इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव, वी वेक्टर क्या है, आई कैप डायरेक्शन में है, क्रॉस बी वेक्टर कहाँ है, माइनस के कैप वाली डायरेक्शन में है, माइनस माइनस बाहर आ जाएगा तो एफ एम वेक्टर बराबर आएगा आई कैप क्रॉस के कैप। और भैया जी जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये आएगा माइनस जे कैप और माइनस जे कैप और माइनस जे कैप का मतलब आएगा साउथ। बोलो भैया कोई दिक्कत होगी क्या? माइनस जे कैप का मतलब क्या आएगा? साउथ, दक्षिण दिशा, दक्षिण दिशा है ना, दक्षिण मरना। क्या था ये? यस और नो। ऐसे एक दो सवाल और हैं, देखो इसको करके देखो। अब देखो इसके हिसाब से आप देखोगे, चलो ये क्यू वेक्टर है, ये ऐसे गया, ये ऐसे गया, ये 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 किधर आया, इधर आया, इधर आया, इधर आया, मतलब cross, V vector cross B vector अंदर आया क्रॉस। अब देखो यहाँ पर भी V vector cross B vector इधर आया, लेकिन इसके लिए लगा क्या देंगे, डॉट। ये आएगी एफ एम वेक्टर की डायरेक्शन। ये मैंने डायरेक्टली बता दिया आपको, आप इसको ऐसे कर लीजिए भैया, देखो कैसे करेंगे। ये आएगा किधर है, नॉर्थ, मतलब जे कैप क्रॉस, ये कितना है, आई कैप, कितना आएगा, माइनस के कैप। यहाँ देखो कितना आएगा, अच्छा यहाँ पर एक चीज और रह गई, प्लस और ये यहाँ आएगा माइनस, फिर यहाँ आएगा J cap cross I cap, तो ये आएगा के कैप। ठीक है, जैसे मन में आए वैसे आप यहाँ पर कर सकते हैं, यस और नो। अब एक पॉइंट और है, conditions for magnetic force to be zero. तो भैया देखो we know that, देखो पढ़ना पड़ेगा, एफ एम वेक्टर बराबर है क्यू वी बी सा, अरे रे रे मैंने वेक्टर लिखा है तो Q V vector cross B vector, Lorentz force तक और उसके एग्जाम्पल खत्म करने हैं। So it implies F M बराबर आएगा Q V B sine theta. तो अब मैं आपसे ओरली पूछता हूँ, पॉइंट्स तो लिखे हुए हैं बुकलेट के अंदर में भी, आपको भी डे नोट्स में लिखे हुए मिलेंगे, बताओ मैग्नेटिक फोर्स ज़ीरो तो भैया F M will be equal to zero if, बोलो कब कब? पहला Q बराबर ज़ीरो मतलब न्यूट्रल पार्टिकल, दूसरा V बराबर ज़ीरो मतलब चार्ज एट रेस्ट, चार्ज तो है लेकिन रेस्ट पर है, तीसरा B बराबर ज़ीरो मतलब मैग्नेटिक फ़ील्ड ही नहीं है, और चौथा थीटा बराबर ज़ीरो बराबर मतलब charge moving, charge moving along magnetic field, charge moving along magnetic field. बात समझ में आ रही है? सिंपल, यस और नो, या कहें charge moving in the direction parallel to the magnetic field. बताओ इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट था, कितना दिमाग लगाना पड़ रहा है भाई, ये कॉमन सेंस है sir ji. Common sense is something which is not common, don't you know about it sir ji? हाँ, यूनिट्स, मैग्नेटिक फ़ील्ड की यूनिट क्या आएगी? What is the unit of magnetic field? बताओ बताओ बताओ। तो भैया देखो एफ एम बराबर आ रहा था Q V B sine theta, ठीक है, तो बी बराबर आएगा F M upon Q V. Sir sine theta कहाँ गया, वो तो डायमेंशन, वो तो उसमें यूनिट होती नहीं है। तो भैया बताओ क्या आएगी unit? Newton upon coulomb metre per second, coulomb per second, coulomb per second को एम्पियर लिख सकता हूँ, मतलब newton per ampere metre. Yes और नो, यस और नो। इसको हम कहते हैं, इसको हम कहेंगे क्या, ये जो बन रही है इसे हम कहेंगे एक टेस्ला, मतलब एक टेस्ला, ये ऐसा यूनिट है वन न्यूटन पर एम्पियर मीटर। अब ये जो टेस्ला जो है वो काफी बड़ी यूनिट है, तो इसके लिए एक और यूनिट यूज करी जाती है जिसका नाम है गॉस। तो भैया वन टेस्ला बराबर आएगा ten to the power four gauss. Gauss को कैपिटल जी से रिप्रेजेंट करने वाले हैं, या आप ये कहिए कि एक गॉस बराबर ten to the power minus four tesla. लेकिन मैं अभी आपको एक इंटरेस्टिंग चीज और बताता हूं, वो है एनसीईआरटी। मैंने बोला ना एनसीईआरटी बड़ी काम की चीज है। टू टू टू। अच्छा ये पेज में आगे गए नहीं हो क्या? देखो ये सब चीजें मैंने सब कुछ कवर कर लिया। देखो ये सब कुछ दिया हुआ यही दिया है, पर सर ये क्या क्यू ई क्या है, ये क्या है? अरे भाई इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है और कुछ नहीं है। पढ़ना जरूर बेटा, मैग्नेटिक फील्ड, लॉरेंज फोर्स, वो सब ठीक है। मैं यहाँ पर आपको मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट बताने वाला था, कहाँ गई? देखो ये वाला, ये वाला जो पेज दिख रहा है इसको जरूर पढ़ना। मैग्नेटिक फोर्स जीरो होगा, चार्ज not moving, क्या ये सारी चीजें तो मैंने बताई ना।
Only a moving charge feels the magnetic force. क्या यही चीज मैंने बताई आपको? अब भैया देखो, खाए ऐसे लो चाहे वैसे खा लो। सर वहाँ एक लॉरेंट्ज फोर्स लिखा है, रुको जरा, धैर्य रखो, एक एक करके सीखो। देखो यहाँ पे एक बात समझो, एक्चुअली ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आप इसे आ, ये कर लेना, क्या बोलते हैं इसको, अंडरलाइन कर लेना। The magnitude of magnetic field B is one SI unit, that is इसको वो लिख सकता है वन टेस्ला। लिख लेना भैया, किताब किताब हो आपके पास तो भूली भटकी कोई किताब मिल जाए कहीं। When the force acting on a unit charge moving perpendicular to magnetic field B, देखो ये जो डार्क करके लिखा है ना बोल्ड लेटर में, इसका मतलब वो वेक्टर लिखा है। With a speed one metre per second is one newton. तो भैया ये एक इंपॉर्टेंट लाइन बन सकती है जिस पर क्वेश्चन बनाया जा सकता है। Dimensionally we have this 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 this, इसके dimension newton second per coulomb metre, this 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 this, इसे आप टेस्ला कहोगे, निकोला टेस्ला के नाम पे है। टेस्ला बड़ी यूनिट है, स्मॉलर नॉन एसआई यूनिट जो है वो गॉस है, और ये इतने के बराबर होता है। और भैया अर्थ का भी एक मैग्नेटिक फील्ड होता है जो इतना होता है। अब इसके आगे जो टेबल फेबल लिखा है वो नई एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन आप यहाँ तक को इंपॉर्टेंट मान के पढ़ना है। बिल्कुल एनसीईआरटी में सेम है, ये जो नीचे की टेबल 4.1 वगैरह दिख रही है वो नहीं मिलेगी बस, बाकी सब कुछ मिलेगा। हालाँकि मैं इस टेबल के जरिए आपको कुछ चीजें बताना चाहूँ तो देखो ये अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड हो गया, तो आप देखिए न्यूट्रॉन स्टार का मैग्नेटिक फील्ड बहुत ज्यादा है। उसके बाद टिपिकल लार्ज लेबोरेटरी में जो जनरली फील्ड निकाला जाता है, एक बार मैग्नेट के पास में अर्थ की सरफेस पे human nerve fibre, human nerve fibre और इंटरस्टेलर स्पेस में इतना है। तो भैया ये इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर, अब देखो चूँकि नई एनसीईआरटी डिजर्व ही नहीं करती ये सब चीजें, क्योंकि नई एनसीईआरटी में नहीं है तो पॉसिबिलिटी है कि वो नहीं पूछा जाएगा। इसके बाद हेडिंग है यहाँ पर तो magnetic force on a current carrying conductor, पर रुको जरा, मैंने लॉरेंट्ज फोर्स नहीं पढ़ाया अभी तक, मैंने भी सिर्फ आपको मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट निकालना सिखाया है। सर आपका सीक्वेंस और किताब का सीक्वेंस सर मैच नहीं कर रहा है, सर आप बीच में से ऐसे फुदक फुदक के आगे पीछे आगे पीछे कर रहे हो। बेटा जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसमें एक बात बताओ, मैंने जो भी पढ़ाया अभी तक कोई ऐसा पॉइंट लगा कि ये आगे पढ़ गया और इसे अभी नहीं पढ़ाना चाहिए था? नहीं ना, बिल्कुल नहीं, ऐसा होगा ही नहीं। अब मैं लॉरेंस फोर्स ही पढ़ाऊँगा, देखो आ गई हेडिंग लॉरेंस फोर्स की कि नहीं आई? बिल्कुल। तो लॉरेंस फोर्स, क्या लॉरेंस फोर्स? तो हम कहते हैं कि देखो पहले मैं थोड़ा समझा देता हूँ, डायरेक्ट क्या लिखूं। मान लो कोई एक रीजन है जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी प्रेजेंट है और मैग्नेटिक फील्ड भी प्रेजेंट है, दोनों फील्ड प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? Electric field is present as well as magnetic field is also present. If both the field are present and suppose if कोई चार्ज पार्टिकल यदि उस इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में मूव करता है तो उस पर क्या लगेगा? उस पर लगेगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। बराबर है? बिल्कुल बराबर है। अच्छा चूँकि चार्ज पार्टिकल है, वो चल भी रहा है मैग्नेटिक फ़ील्ड में, तो इस पे क्या लगेगा? मैग्नेटिक फोर्स लगेगा। अब ये मत कहना सर मैग्नेटिक फोर्स तो ज़ीरो भी हो सकता है। हाँ हो सकता है, लेकिन लगने की संभावना है, बिल्कुल है। मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि यदि किसी रीजन में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और मैग्नेटिक फ़ील्ड दोनों प्रेजेंट है और वहाँ पर यदि कोई चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा है तो उस स्थिति में उस पर क्या लगेगी? Electrostatic force as well as magnetic force. तो सर ये लॉरेंज फोर्स कौन सा है? रुको जरा। लॉरेंज फोर्स को डिफाइन किया गया vector sum of electrostatic force and magnetic force. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आपने पढ़ा हुआ है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाले यूनिट में। मैग्नेटिक फोर्स अभी हमने पढ़ा है जस्ट थोड़ी देर पहले लेक्चर अभी तो चल ही रहा है। सो भैया हम कहते हैं कि when electric field, when electric field and magnetic field both are present, both are present in a region and a charge particle, a charged particle Q moves with velocity v, moves with velocity v। एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे लिख ही देता हूँ। इलेक्ट्रिक फ़ील्ड को मैंने लिख दिया ई वेक्टर, मैग्नेटिक फ़ील्ड को लिख दिया मैंने B vector, moves with velocity v in this region, then it experiences both electrostatic force Fe and magnetic force Fm। हम जानते हैं भाई देखो, यदि किसी चार्ज पार्टिकल को मैं चला रहा हूँ जहाँ पर एक ऐसे रीजन में जहाँ पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और मैग्नेटिक फ़ील्ड दोनों प्रेजेंट हैं, तो भैया उस पर इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी लगेगा और मैग्नेटिक फोर्स भी लगेगा। बिल्कुल सही बात है। तो लॉरेंज फोर्स क्या है भैया? तो लॉरेंज फोर्स को हम यहाँ पर डिनोट करते हैं एफ एल वेक्टर से। तो Then हम कहते हैं कि जो एफ एल वेक्टर जो है वो है आपका vector sum of electrostatic force and magnetic force. Clear है? तो लॉरेंज फोर्स क्या है भाई? कुछ नया नहीं है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स का क्या है? वेक्टर सम है। यदि आप देखोगे तो एफ ई वेक्टर बनेगा आपका Q E vector, F M vector magnetic force बनेगा Q V vector cross B vector. So आप कहोगे देयरफॉर एफ एल वेक्टर बनेगा क्यू ई वेक्टर प्लस का Q V vector cross B vector. यहां से यदि आप देखोगे तो यदि आप क्यू को कॉमन ले लो तो ये आएगा ई वेक्टर प्लस का V vector cross B vector. ये है आपका लॉरेंज फोर्स। बताओ इसमें क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत होगी क्या? मेरे हिसाब से नहीं होगी। होगी क्या? नहीं होगी। चलो इस पे एक आध एग्जाम्पल कर लेते हैं। देखो यहां पर सवाल दिया गया है, कोई चार्ज है वन कूलाम का, इलेक्ट्रिक फील्ड दिया है, मैग्नेटिक फील्ड दिया है, वेलोसिटी वेक्टर दिया है, फाइंड लॉरेंज फोर्स। तो भैया देखो एफ एल वेक्टर बराबर आएगा क्यू ई वेक्टर प्लस का V vector cross B vector, yes और no. So it implies F L vector बराबर क्यू क्या है वन, ई वेक्टर कितना है two I cap plus V vector कितना है थ्री के कैप क्रॉस ये कितना है बी वेक्टर है टू जे कैप। सॉल्व करो इसे, सॉल्व करो इसे, तो एफ एल वेक्टर कितना आएगा, वन को तो छोड़ दो, ये आएगा two I cap plus three to जा six, K cap cross J cap I J K, तो ये आएगा minus I cap. So it implies F L vector बराबर आएगा माइनस का फोर आई कैप। क्या ये सवाल आसान था? क्या ये सवाल आसान था? बिल्कुल। अब देखो ये तो सिंपल है, लेकिन थोड़ा सा मैं यदि थोड़ा सा टफ करूं इसको, मतलब ये इतना बड़ा डेटा दे दूं तो क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं। अब देखो ऐसे इन छोटे सवाल में तो कोई दिक्कत नहीं हुई, यहां पे हमने कर लिया three K cap cross two J cap था, लेकिन जब डेटा बड़ा हो जाए देखो, मैंने एफ़ एल वेक्टर बराबर लिख दिया, वही क्यू ई वेक्टर प्लस का V vector cross B vector. तो भैया देखो, इसको एक काम कर लेते हैं। V vector cross B vector क्या बनेगा? तो आई कैप, जे कैप और के कैप, डिटर्मिनेंट सॉल्व करते आना चाहिए। तो देखो भैया, वी वेक्टर वी वेक्टर कहां ये रहा, तो ये आएगा तीन माइनस एक और दो। बी वेक्टर कहां है? दो माइनस एक और तीन। क्या यहाँ तक कोई परेशानी है? कोई नहीं। तो देखो यहाँ से सॉल्व करेंगे, it implies V vector cross B vector बराबर आएगा। पहले आई कैप को छुपाया, देखो ये आना चाहिए डिटर्मिनेंट सॉल्व करना, स्केलर्स एंड वेक्टर्स में भी सीखा, इसको छिपाया तो ये आएगा three into minus one minus three. और अब देखो मैंने लिखा माइनस थ्री माइनस, अब देखो क्या होगा देखना, माइनस टू होगा, ठीक है, यस और नो। फिर फॉर्मूले का आएगा माइनस जे कैप। अब जे कैप को छुपाओ, ये छिपाया तो देखो top left to right bottom जाना है, थ्री थ्री जा नाइन माइनस नाइन माइनस क्या आएगा, टू टू जा फोर आएगा, बिल्कुल सही बात है, प्लस के कैप। अब बोलो कितना आएगा, तो भैया अब हम के कैप को छिपाएँगे, माइनस थ्री और minus minus two, minus three minus minus two, कर सकते हैं क्या? सो, जरा इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो it implies V vector cross B vector, बोलो बच्चा कितना आएगा? देखो यहाँ माइनस थ्री है, माइनस माइनस होगा प्लस टू, तो प्लस टू और माइनस थ्री माइनस वन, तो ये आएगा माइनस आई कैप, क्लियर। फिर यहाँ देखो नौ में से चार गए पाँच, और ये आगे का माइनस है तो ये आएगा माइनस फाइव जे कैप। अब यहाँ देखो minus three minus minus plus two, तो वही माइनस का के कैप। बोलो यहाँ तक कोई परेशानी है क्या? V vector cross B vector ही लिखना है ना। अरे रे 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 गलती हो गई है, पता है क्या गलती हो गई है? मेरे को बी वेक्टर लिखना था जो वन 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 आने वाला था, और मैंने बड़ी तगड़ी वाली गलती कर दी, वन वन और one, I cap J cap K cap. फिर से करना पड़ेगा कैलकुलेशन को भैया।
चलो हटा देते हैं, अब क्या करें। देखो हो गई, अब तुरंत पकड़ में आ गई, पता नहीं कैसे पकड़, अजीब सा लगा मेरे को यार कि आंसर थोड़ा सा क्यों अलग सा लग रहा है। क्या होता है कई बार बहुत बार सवाल कराए होते हैं तो कई बार क्लिक हो जाता है, कई बार नहीं भी होता है। आई कैप को छुपाया, माइनस वन इंटू वन करेंगे तो ये आएगा माइनस वन माइनस, देखो आई कैप को छुपाना है पूरा, टू इंटू वन तो ये आएगा टू, फिर आएगा माइनस का जे कैप, जे कैप को छुपाया है तो three into one three minus two, और प्लस का आएगा के कैप, के कैप को छुपाया तो थ्री माइनस माइनस वन बराबर है। चलो so it implies V vector cross B vector बराबर कितना आएगा, माइनस टू माइनस वन, तो ये आएगा माइनस का three I, three minus two one, तो ये आएगा minus J cap, three minus minus one मतलब प्लस फोर, तो ये आएगा प्लस का फोर के कैप। अब क्या करना है, अब आप लॉरेंस फोर्स के फॉर्मूले में लिख दो, तो भैया therefore F L vector बराबर one E vector, E vector कितना है two I minus J, two I minus J plus three K cap और प्लस, देखो ये ई वेक्टर का आंसर आ गया, V vector cross B vector का कितना, माइनस तीन माइनस एक और प्लस चार, माइनस तीन माइनस एक और प्लस फोर के कैप बराबर है। अब देखो ये वन है, इससे तो ज्यादा फर्क पड़ नहीं रहा, सीधा सीधा इसको देखेंगे तो एफ एल वेक्टर कितना आएगा, ये टू आई और ये माइनस थ्री आई, तो ये आ रहा है माइनस आई, माइनस जे और माइनस जे तो माइनस का आ रहा है टू जे, थ्री के और प्लस फोर के तो ये आ रहा है सेवन के cap. Please check the calculation one more time, आप भी अपनी साइड से कैलकुलेशन को चेक कीजिए, यस और नो। अब देखो हो सकता है एग्जामिनर यदि इसका मैग्नीट्यूड पूछे तो कितना निकालेंगे बेटा, ये आएगा under the root of minus one का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर, सात सात उनचास और एक पचास और चार चौवन, तो ये आएगा एफ एल बराबर square root of fifty four newton. Force तो भैया न्यूटन में ही आएगा, फोर्स को मत कर देना किसी और भाषा में, किसी और यूनिट में। यस और नो। चलो एक आध सवाल और कर लेते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम का है क्या ये? हाँ है तो सही। सवाल देखो क्या है, थोड़ा अच्छा सवाल है, थोड़ा सा डिफिकल्ट भी हो सकता है कि थोड़ा डिफिकल्ट लगे आपको ये।
बस थोड़ी देर और बेटा। हाँ। In the product F vector बराबर Q V vector cross B vector equal to Q V vector cross B I cap plus B J cap plus B naught K cap for Q equal to one and V vector बराबर this F vector ये है तो what will be the complete expression for B vector समझ में आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा है। उसने बोला है कि आपको एफ़ वेक्टर बराबर आप जानते हैं कि ये ऐसा एक फॉर्मूला होता है। बोला ठीक है, हम जानते हैं। Q बराबर क्या दिया है? वन दिया है। तो वन को छोड़ दो मतलब आपके पास में भी एफ़ वेक्टर बराबर है V vector cross B vector. क्यों? क्योंकि Q बराबर क्या है? वन है। अब उसने बोला है कि यहाँ पर एफ़ वेक्टर की वैल्यू ये आई है। Four I cap minus twenty J cap plus का ट्वेल्व के कैप बराबर। वी वेक्टर कितना था? ये था आपका टू आई कैप प्लस का फोर जे कैप प्लस का six K cap. Cross product लगेगा और बी को लिखा है उन्होंने बी आई कैप प्लस का बी जे कैप प्लस का बी नॉट के कैप। ये है कहानी। तो वो बोल रहा है कि भैया बी की वैल्यू बता दो। तो अब एक बात समझिए कि ये बी बी लिखा और वो बी नॉट लिखा है, मतलब पहले दो टर्मिनोलॉजी सेम होनी चाहिए। तो सिक्स सिक्स सेम है, minus eight minus eight same है, minus six minus six eight eight सब सेम है। मतलब अपना काम काम नहीं होगा, सॉल्व करना पड़ेगा। ये पहला स्टेप था, फेल हो गया। दूसरा दूसरा क्या है कि हम एक काम करें, एक एक वैल्यू को उठा के वहाँ पे पुट करो, क्रॉस प्रोडक्ट करो और चेक करो। सर बहुत देर लगेगी, बिल्कुल लगेगी, वो तो अलग नहीं है। तीसरा ऑप्शन क्या है? इसको सॉल्व कर लो और आंसर को कंपेयर कर लो। मतलब कैसे? अब देखो कंपेयर कैसे होगा, क्या लिखा है देखो इधर, two I cap four J cap plus six K cap ना, तो भैया हम लिखेंगे ये आएगा आई कैप जे कैप और K cap two four six, two four six है क्या? Two I cap plus four J cap plus six K cap और बी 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 नॉट, यहाँ आएगा बी बी और बी नॉट. यदि मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो कितना लिखूँगा बताओ इसको सॉल्व करके। तो भैया देखो पहले छिपाया आई कैप को, तो ये आएगा फोर बी नॉट माइनस का सिक्स बी, सही है। फिर फॉर्मूले का आएगा minus J cap, J cap को छिपाया तो ये आएगा टू बी नॉट माइनस का सिक्स बी। जिनको नहीं आ रहा है ध्यान से देखिए बेटा। और plus K cap, K cap वाली लाइन को छुपा दिया ऐसे, तो top left to right bottom, तो ये आएगा टू बी Minus two in four into B तो ये आएगा फोर बी। ओके भैया, ठीक है। अब जरा ध्यान दो यहाँ पे। यदि मैं इसको थोड़ा सा सॉल्व करके लिखूं तो ये आएगा आपके पास में four B naught minus six B I cap minus ये आएगा two B naught minus six B J cap और के कैप वाला कितना आ रहा है? Minus two B K naught और ये किसके बराबर है बेटा? ये बराबर है four I minus twenty plus का ट्वेल्व। ये इक्वल है four I minus twenty, four I minus twenty, J cap plus का ट्वेल्व के कैप। तो अब देखो यहाँ पर क्या कर लोगे, कंपेयरिंग, तो देखो कंपेयर करेंगे I cap J cap K cap के कोफिशिएंट्स को। तो अब आपको आगे सॉल्व नहीं करना बहुत ज़्यादा। के कैप वाला देखो यहाँ क्या है, ट्वेल्व के कैप, यहाँ क्या है, twelve K cap equal to क्या है, माइनस का टू बी के कैप, सही है। तो अब आप देखो आपने क्या किया, के कैप से के कैप कैंसल, दो से काटोगे तो ये छह बार, तो भैया बी बराबर आएगा माइनस का सिक्स, बी बराबर माइनस सिक्स आया है। तो अब आप देखिए एक्सप्रेशन में बी वेक्टर की इक्वेशन में बी आई बी जे आ रहा है, मतलब माइनस सिक्स वाला आंसर सही होगा, खत्म, आगे सॉल्व भी नहीं करना है, हो गया ऑप्शन नंबर थ्री। पर सर अब देखो कई बच्चों ने यहाँ पे, कई बच्चों के साथ में गलती यहाँ क्या हुई मैं वो भी बताता हूँ। अरे ये कहाँ चला गया यार, हाँ कई बच्चों के साथ में गलती क्या हुई, उन्होंने ऐसे सॉल्व किया और यहाँ पे minus two B K cap देख लिया, तो उन्हें लगा minus two B K cap, K cap से K cap, B cap, B यहाँ आ गया, इन्होंने लगा दिया ये वाला, कईयों से ये लगे हैं, इन दोनों में उनको लगा, फिर उनके पता नहीं, अब देखो जो कई बच्चों से ये हुआ लेकिन ये यहीं पे खत्म हो रहा था। यस, अब आगे भी कंपेयर करके देख लो ना क्या दिक्कत है। Four B naught minus six B, I cap I cap वालों को करोगे तो ये आएगा four B naught minus six B, और इधर से आई कैप का कोफिशिएंट क्या था फोर आई, मतलब ये आएगा फोर के इक्वल। दूसरा देखो जे कैप वाला किया तो देखो ध्यान से देखो, जे कैप वाले को जब देखोगे तो देखो बाहर माइनस है, अंदर आ रहा है two B naught minus six B, कितना आ रहा है two B naught minus six B, तो आपने लिखा टू बी नॉट माइनस का सिक्स बी इक्वल टू, देखो ये माइनस और ये माइनस खत्म, तो यहाँ ट्वेंटी बचा है तो आपने इसे लिख लिया ट्वेंटी। एक काम करो सब्ट्रैक्ट कर दो, इसमें से इसको किया तो ये माइनस, इसको करेंगे ये प्लस आएगा, ये आएगा माइनस, तो four B naught minus two B naught कितना आएगा, टू बी नॉट बराबर, ये दोनों आपस में कटेंगे तो ये आएगा माइनस सोलह, तो बी नॉट बराबर आ रहा है माइनस एट। अब आप देखो यहाँ पर, देखो बी नॉट बराबर माइनस एट आ रहा है, तो बी नॉट बेटा थर्ड प्लेस पे है, तो देखो ये आ गया आठ, आया कि नहीं आया? बोलो क्या बोलते हो, सही है या गलत है? ठीक है, वैसे तो खत्म हो गया, पर मेरा मन कर रहा है एक टॉपिक और जो बचा है, छोटा सा स्पेसिफिक चार्ज का एक टॉपिक है, इसे कवर कर देता हूँ। स्पेसिफिक चार्ज, विशिष्ट आवेश, विशिष्ट आवेश, ये क्या बला है? हाँ, इसे बेटा हम डिनोट करते हैं अल्फा से, ठीक है। ये अल्फा अलग है जनरली, आ, मतलब वो वाला अल्फा नहीं है। तो भैया the ratio of, the ratio of charge to mass, the ratio of charge to mass is called as specific charge of particle, specific charge of particle. किसी भी पार्टिकल के लिए, किसी भी चार्ज पार्टिकल के लिए उसके चार्ज और उसके मास के रेशियो को कहा जाता है स्पेसिफिक चार्ज। क्या कहा जाता है बेटा? स्पेसिफिक चार्ज कहा जाता है या विशिष्ट आवेश कहा जाता है। हमारे पास में तीन स्टैंडर्ड पार्टिकल हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन के लिए आएगा QE upon ME, yes और नो। और यदि ये आएगा तो अल्फा ई चार्ज कितना होगा, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen, mass कितना होगा 9.1 point one into ten to the power minus thirty one K G. अच्छा, यूनिट के बारे में मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, इसकी जो यूनिट होगी, its unit is coulomb per KG. खत्म, इतना ही पढ़ना है बस, इसमें पाँच मिनट की बात थी। अब ये मैंने अल्फा के लिए निकाला, मैं आपको प्रो इसके लिए निकालता हूँ। प्रोटॉन के लिए कितना आएगा, charge of proton upon mass of proton, put कर लो भैया। देखो ये तो यही रहने वाला है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen. Mass कितना आता है 1.67 point seven into ten to the power minus twenty seven.
बराबर है, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, उसको करके देख लेना। और एक बेटा अल्फा पार्टिकल के लिए charge of alpha upon mass of alpha, ये आपके लिए देखो मैंने एक भी नहीं करवाया लेकिन करना है। अल्फा पार्टिकल क्या होता है भैया? अल्फा पार्टिकल जो होता है वो होता है डबली आयोनाइज्ड, ध्यान रखना, doubly ionised helium nuclei, helium nuclei को हम अल्फा पार्टिकल कहते हैं, जो कि वास्तविकता में two H E four plus two, जिन्होंने केमिस्ट्री पढ़ी है उनको ये पता होगा। मतलब ये होता है चार्ज मतलब टू ई और मास होता है four times mass of proton. तो अल्फा फॉर अल्फा आएगा two into one point six into ten to the power nineteen upon four into one point six into ten to the power minus twenty seven. Kindly solve it yourself. एक सवाल और बचा होगा बुकलेट में, उसको भी खुद से करना, वो भी अनसॉल्व है, कोशिश करना और जगह दे रखी है तो वहां पे उसका भरपूर उपयोग करना और उसे सॉल्व करना, ठीक है। लेक्चर थोड़ा सा लंबा है क्या? एक घंटे से ज्यादा है लेकिन दो से तो कम है। एक घंटे से ज्यादा है लेकिन दो से तो कम है, नाइंटी से थोड़ा सा ज्यादा है, ठीक है, कोई बात नहीं, चलो ठीक है। सो इतना सब कुछ हमने पढ़ा है। देखो एक बार मैं फिर से कह दूं, बुकलेट को पढ़ना, बुकलेट के अंदर में जो प्रिंटेड मटेरियल जिन लोगों के पास में है उनको पढ़ना बेटा, जिनके पास में है सारी चीजें दे रखी है। और एनसीईआरटी में जो मैंने बताया उसको जरूर पढ़ना, कोई डिफिकल्टी नहीं होगी, है ना। जहां सवालों के लिए स्पेस दे रखा है वहां खुद से सॉल्व करना, पेन चलाओगे तो अच्छा लगेगा, ठीक है, और फीडबैक जरूर देना, ठीक है। चलो सो, अ, कहानी को हम यहीं पे करते हैं समाप्त बेटा। Thank you so much everyone, that's it for today. आज के लिए बस इतना ही, मुलाकात फिर से होगी अपनी आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए धन्यवाद।